Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। पिछले वाले वीडियो में हमने देखा था कि कैसा सिंपल यूट्यूब वीडियो बना सकते हैं। अगर आपने वो देखा नहीं अभी तक तो जाके देख लेना। इस वाले वीडियो में रिसेंटली इंस्टाग्राम पे एक रील बहुत ही वायरल हो रही है gta san andreas, तो उसके बारे में देखेंगे। तो उसके लिए आपको पहले PicsArt app download करना है। जैसे आप ऐप डाउनलोड करोगे ऐप को ओपन कर देना। ऐप ओपन करने के बाद आपको सर्च पे जाके GTA या gta san andreas डालना है। आपको जो भी आपको पसंद हो वो डाल देना। उसके बाद आपको ढेर सारे यहाँ पर ऑप्शंस दिख जाएंगे, बहुत सारे इफ़ेक्ट्स दिख जाएंगे। तो आपको जो पसंद है वो आप इफ़ेक्ट इसमें से सिलेक्ट कर लेना। मैं इसमें से अभी एक इफ़ेक्ट सिलेक्ट कर रहा हूँ। एंड इफ़ेक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको ट्राई पे क्लिक करना है। ट्राई पे क्लिक करने के बाद आपका मन पसंदीदा फ़ोटो आप ऐड कर लेना। इसमें अभी आप देख सकते हो कि टोटल 7 स्टेप है। तो फर्स्ट स्टेप है क्रॉप। तो आपको पहले फ़ोटो आपको ठीक से क्रॉप करना है, आपको जितना फ़ोटो चाहिए उतना फ़ोटो क्रॉप कर लेना। जैसे ही फ़ोटो क्रॉप हो जाएगा आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद स्टेप 2 पे चले जाएंगे। स्टेप 2 पे चले जाने के बाद वहाँ पर आपको अनडेड का इफ़ेक्ट दिख रहा होगा, तो आप वो इफ़ेक्ट सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि ये इफ़ेक्ट इतना अच्छा नहीं है तो वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है। उसके बाद उसको फेड इन फेड आउट जितना आपको पसंद है वो कर लेना। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद थर्ड ऑप्शन आता है फ्लोरा का। सेम फ्लोरा के साथ आप देखना कितना फेड कर सकते हो, जितना फोटो इमेज अच्छा दिखेगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फोर्थ स्टेप है जो बैकग्राउंड आता है। अगर आपके फ़ोटो का बैकग्राउंड आपको अच्छा लग रहा है तो वही रखना। मुझे ये जो इमेज है वो मुझे अच्छी लग रही है तो मैं इसको पूरा ओपेसिटी 100 पे रखता हूँ अभी। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको BRD and shadow का ऑप्शन आ जाएगा, तो उसमें से आपको जो पसंद है वो ले लेना। शेडो एक फेस पे थोड़ा सा शेडो आ जाएगा, BRD से दोनों साइड से वाइटनेस चला आ जाएगा। उसके बाद आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपको लेंस फ्लेयर का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे सन या थोड़ा सा ड्रॉपलेट रहता है वो वहाँ से आ जाएगा, तो आप दोनों साइड से ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो GTA का लोगो है वो आ जाएगा, तो आपको जहाँ चाहिए वो आप वहाँ पर उसको सेट कर सकते हो। तो ये पूरे 7 स्टेप्स थे इसमें। ऐसा नहीं कि बाकी सब में भी 7 स्टेप हो सकते, बाकी इसमें 1, 2 या 3 स्टेप भी हो सकते। तो ये पुराना फ़ोटो था एंड ये GTA का इफ़ेक्ट लगाने के बाद फ़ोटो। तो इस फ़ोटो को सेव करना। That's it, this is as simple as this. ये इतना सिंपल था, बस आपको एक इफ़ेक्ट लेना है, बस उसमें नेक्स्ट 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 भी करते जाओगे तो भी आपको फाइनल फ़ोटो मिल जाएगा। बस आपको ओपेसिटी कितना रखना है, फेड इन करना है, फेड आउट करना है, ये बस आपके हाथ में है। एंड थोड़ा सा आपको लग रहा है कि एक्स्ट्रा स्टिकर ऐड कर सकते हो, एक्स्ट्रा इफेक्ट डाल सकते हो, तो वो डाल देना। एकदम सिंपल है, जस्ट GTA search करना, उसके बाद जो भी इफ़ेक्ट है उसको ट्राई करना एंड that's it. तो फाइनल रिजल्ट्स देखते हैं अभी।